तो क्या चीन इतने मोर्चों पर लड़ सकता है खास्तोर पर तब जब यूएस सेवन्थ फ्लीट भी अब सौट चाइना सी में आ गई है देखने वाली बात ये है गौराव की अमेरिका का जो बाइडन के नीचे क्या रवया रहेगा क्या रवया रहेगा क्या चीन आक्रम अक्तेवर फिर से दिखाने शुरू कर दिये हैं कि उसको लगता है कि दॉनल्ड ट्रॉम गया और अब जो अगली सरकार है वो शायद इतने आक्रम अक्तेवर अमेरिका की नहीं दिखाएगी तो फिर आप गर्जे हरारत काफी बढ़ते हुए देखेंगे हमारे बॉर्डर पे हमको तयार रहना चाहिए और हमको डिटर करना पड़ेगा चीन को डिटर, we will have to deter China from such intrusions and activities आपको जैसे की नाचुला 1907 में हमने किया था चीन के कीमत impose करनी पड़ेगी चार साव से जादा चीनी उस वकत मरे थे तो शामती रही 40 वर्ष लिक है जब तक आप धक्का मुक्की करते रहेंगे ये तमाशा चलता रहेगा ये तमाशा चलता रहेगा भी कान लेट चाइना इंपोज देखेंगे हर चीन का फैसना चीन करेगा कि धक्का मुक्की पर वापस आजाओ हम धक्का मुक्की पर वापस चले जाएगे ये नहीं होना चाहिए और ये हमको जो है अब भी बाव तो बीपरेइड वी विलाव तो गेट अग्रेसिव और अगर चीन सोचता है कि वो भारत को केवल डरा डरा के सब पिश्क परानेगा ये नहीं होगा अगर हम लोग इस समय नकूला की ही बात करें सिक्किम की ही बात करें जी जी मिनाक्षी गौरफ कल जो बात्चीत हुई है क्या ये जो तीन दिन पहले की घटना है ये कल की बात्चीत में ये मुद्धा आया होगा अभी जो लड़ाख में बाचीत हो रही है वो लड़ाख खेतर में तनाव को कम करने की हो रही है जो चुशूल और मॉल्डो का डिविजन है भारत की तरफ से जो सेना के अधिकारी उसमें भाग ले रहे हैं उनकी जिम्मेदारी केवल लड़ाख के उसक्षेतर की है हाना कि चीन की तरफ से जो अधिकारी इसमें हिस्सा ले रहे हैं वो उनका पूरा वेस्टन थेटर कमांड देखते हैं जैसे जनरल जीडी बक्षी ने बिल्कुल सही कहा कि जनरल जाव जौंकी जिनकी निगरानी में 2017 में डौकलाम भी हुआ था और फिर जो पिछले वर्ष हमारी सीमा पर तनाव हुआ था उनकी बहुत किरकरी हुई उनकी बहुत नाककटी और वो जो सोच रहे थे कि उनको सेंट्रल मिलिटरी कमिशन में ले आया जाएगा और उनका बहुत कद बढ़ जाएगा चीन की सेना में ऐसा बिलकुल नहीं हुआ क्योंकि भारत ने जो चीन को उत्तर दिया ना केवल 2017 में डॉक्लाम पर बलकि यहाँ पर साउथ ओफ पेंगॉंग सो दोनों में चीन को मुखी खानी पड़ी जो चीन आज तक वो कबूल नहीं कर पा रहा है कि उसके कितने सिपाही शहीद हुए कोई statement क्या आर्मी की तरफ से officially दिया जा सकता है इस पर उमीद यही की जा रही है कि थोड़ी देर में सेना इस पर कुछ कहेगी या सूत्रों के हवाले से या फिर आपचारिक तोर पर क्योंकि सेना की भी कोशिश यही है या सरकार की कोशिश यही है कि बातचीत से मसला हल हो इसलिए नौर दोर की बातचीत हो चुकी है जिसमें एक बार फिर दिसंबर में भी चीन ने इस तरह का प्रयास किया था दक्षणी लदाख में जब उसके सिपाही गाड़ियों में अंदर आने का प्रयास करें